मेरा नाम विजय सालगांवकर है और ये मेरा कन्फेशन है।
छानबीन कर रहा है।
जब तक हम जिंदा ये छानबीन चलती रहेगी।
जन्मदिन 2 अक्टूबर को पड़ता है। एक और चीज हुई थी 2 अक्टूबर को, गेस करोगे?
बर्थडे भूल सकता हूँ लेकिन 2 अक्टूबर और 3 अक्टूबर को नहीं भूल सकता।
दोस्तों रिलीज हो गया है Drishyam 2 का जबरदस्त ट्रेलर, जिसका पहला पार्ट 2015 में रिलीज हुआ था और फिल्म ने 38 करोड़ के बजट में बनने के बाद 110 करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था। और इस वीडियो में हम आपको Drishyam 2 के trailer review के साथ बताएंगे आखिर कैसी होने वाली है Drishyam 2 की कहानी। बाकी दृश्यम फिल्म की कहानी इतनी ज्यादा जबरदस्त है कि अभी तक उसके टोटल 7 रीमेक बनाए जा चुके हैं और Drishyam 2 का पहला रीमेक बन रहा है हिंदी में, जिसमें आपको अब की बार विजय सरगांवकर अपना कन्फेशन देते हुए दिखाई दे रहे हैं। और हमें फिल्म देख के समझना ही होगा कि आखिर कभी ना हार मानने वाला विजय सरगांवकर आखिर इस कत्ल का कन्फेशन क्यों कर रहा है। बाकी इस फिल्म की कहानी अगर मैं आपको बताऊं तो फिल्म जहां से खत्म हुई थी वहीं से शुरू होती है और Ajay Devgn का कैरेक्टर विजय सरगांवकर अब केबल ऑपरेटर से एक सिनेमा हॉल का मालिक बन चुका है और अब उसकी अगली कोशिश ये है कि वो एक फिल्म बनाए। वहीं दूसरी तरफ 7 साल पहले जिस लड़के का कत्ल विजय सरगांवकर की बेटी से गलती से हो गया था और उसका पूरा परिवार इस मर्डर केस में फंस गया था, पर विजय सरगांवकर के दिमाग की वजह से वो इस केस से पूरी तरह से बाहर आ जाते हैं और उन पर लगाए गए सभी इल्जाम भी गलत साबित होते हैं। पर पार्ट 2 में पता चलता है कि केस सॉल्व होने के बाद भी पुलिस इस केस की चोरी चुपके जांच करती रहती है और इसी कोशिश के दौरान उस लड़के की लाश भी मिल जाती है जिसका मर्डर विजय सरगांवकर की बेटी ने किया था। और फिर से एक बार विजय सरगांवकर का परिवार उस लड़के के कत्ल के घेरे में आ जाता है। और जैसे कि पता चल रहा है कि मलयालम में दृश्यम पार्ट 3 की भी तैयारी पूरी तरह से शुरू हो चुकी है, तो आपको जरूर ही Ajay Devgn यानी कि विजय सरगांवकर एक बार फिर से बचते हुए दिखाई देगा। मगर वो कैसे बचेगा यही तो सबसे ज्यादा मजेदार बात है, जिसे आप मुझसे सुनकर नहीं बल्कि फिल्म देखकर समझेंगे तो आपको ज्यादा मजा आएगा। और Drishyam 2 मूवी को रिलीज किया जा रहा है 19 नवंबर 2022 को।
बाकी
दोस्तों क्योंकि मलयालम फिल्म Drishyam 2 का कोई भी हिंदी वर्जन रिलीज नहीं हुआ था तो Ajay Devgn की Drishyam 2 बम्पर कमाई करने वाली है। पर मैंने उस Drishyam 2 को सबटाइटल्स के साथ देखा है, जिसके बाद मैंने Drishyam 2 का Ajay Devgn वाला ट्रेलर देखने के बाद ये कह सकता हूँ कि हो सकता है आपको फिल्म में थोड़ा बहुत कुछ अलग भी देखने को मिलेगा। बाकी Ajay Devgn, श्रिया सरन और तब्बू के साथ इस फिल्म में पुरानी स्टार कास्ट तो है ही, लेकिन इस फिल्म में नई स्टार कास्ट के रूप में आपको देखने को मिल रहे हैं अक्षय खन्ना। जिसके बाद इस मूवी के लिए मैं तो काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ। आप एक्साइटेड है कि नहीं हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए और हमारे चैनल Filmy live को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।